नमस्कार, DTW 24 news में स्वागत है आपका। मैं हूं आपके साथ काजल तिवारी। कोरोना महामारी के बीच बिहार में विधानसभा चुनाव होने जा रहा है। चुनाव को लेकर राजनीतिक गलियारों में सरगर्मी तेज है। सभी राजनीतिक दल चुनाव की तैयारी में लगे हुए हैं। सभी दलों में चुनावी जीत की रणनीति बनाई जा रही है। तो सभी दलों का पोस्टर भी लगाया जा रहा है और तरह-तरह के नारे भी बनाए जा रहे हैं। तो वहीं दूसरी ओर नेताओं का एक दल छोड़कर दूसरे दल में जाने का सिलसिला भी जारी है। तो इसी कड़ी में पार्टियां भी अपना दल बदलने में लगी हुई है। जाहिर है कुछ ही दिनों पहले हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा महागठबंधन छोड़ एनडीए में शामिल हो चुकी है। अब खबरें ये आ रही कि रालोसपा भी जल्द से जल्द महागठबंधन छोड़ सकती है। आपको बता दें, राष्ट्रीय लोक समता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष उपेंद्र कुशवाहा का महागठबंधन से सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है। वे जल्द से जल्द महागठबंधन छोड़ सकते हैं। इसी मुद्दे पर विचार करने के लिए रालोसपा की आज अहम बैठक हो रही है। इस बीच सत्ताधारी राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन ने कुशवाहा को अपने पाले में करने की कोशिश शुरू कर दी है। जाहिर है कि महागठबंधन में सीट शेयरिंग के मुद्दे पर उपेंद्र कुशवाहा नाराज चल रहे हैं। वे महागठबंधन में सीटों के सम्मानजनक बंटवारे को लेकर राजद नेता तेजस्वी यादव सहित कांग्रेस के कई नेताओं से मुलाकात कर चुके हैं, लेकिन अब तक कोई फैसला नहीं हो सका है। इस बीच राजद ने उनकी पार्टी के नेताओं को अपने पाले में करने की नीति भी अपना ली है। इससे उपेंद्र कुशवाहा नाराज बताए जा रहे हैं और अब वे महागठबंधन में आर पार करने के मूड में हैं। तो वही उपेंद्र कुशवाहा के महागठबंधन में रुख को बदलते देख एनडीए उन्हें अपने पाले में करने की कोशिश में लग गया है। ऐसे में कुशवाहा से सहानुभूति जताते तथा उन्हें अपने पाले में आमंत्रित करते बयान आने लगे हैं। भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता निखिल आनंद ने कहा कि महागठबंधन में कुशवाहा को वह सम्मान नहीं मिल रहा है जो उन्हें एनडीए में मिलता था। इस मामले में फैसला तो उन्हीं को करना है। जदयू के प्रवक्ता संजय सिंह भी कहते हैं कि तेजस्वी के अहंकार के कारण पहले जीतन राम मांझी गए, अब कुशवाहा भी जा रहे हैं। इस मामले में जीतन राम मांझी ने कहा कि जो उनके साथ हुआ अब वही कुशवाहा के साथ हो रहा है। राजद सभी नेताओं को साथ लेकर चलने के लिए तैयार नहीं है। तो वही रालोसपा के प्रधान महासचिव आनंद माधव की माने तो इस आपात बैठक के बाद पार्टी कोई भी फैसला ले सकती है। इस मामले में माधव आनंद इशारों में कहते हैं कि जहां सम्मान मिलेगा वहां रहेंगे। बता दें, पूरे मामले में राजद दबाव के आगे झुकने को तैयार नहीं है। हालांकि अब अंतिम समय में सब कुछ कंट्रोल करने की कोशिश की जा रही है। पहले सभी को अपना फैसला लेने के लिए स्वतंत्र बता चुके राजद के प्रवक्ता मृत्युंजय तिवारी अब दावा कर रहे हैं कि महागठबंधन एकजुट है और कोई कहीं नहीं जा रहा है। हालांकि आज रालोसपा की ओर से बैठक हो रही है और बैठक के बाद पता चल जाएगा कि रालोसपा और महागठबंधन के बीच क्या कुछ चल रहा है और इस विधानसभा चुनाव में रालोसपा महागठबंधन के साथ रहेगी या फिर पार्टी छोड़ एनडीए में शामिल हो जाएगी। बहरहाल देश दुनिया की तमाम खबरों को देखने के लिए हमारे साथ बने रहें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर ले। अगर आप ये वीडियो हमारे Facebook पेज पर देख रहे हैं, हमारे पेज को लाइक करें और शेयर जरूर करें। धन्यवाद।